बुजुर्ग दिव्यांग कोविड मरीज घर से दे सकेंगे वोट इस तरह की विवस्था निर्वाचन आयोग की तरफ से करने की कोशिश हो रही है निर्वाचन विभाग इसे लेकर कोई तैयारी कर रहा है विधान सवा चुनाव को लेकर जो बड़ी ख़वरम आप तक कहु मेर वाचन विभाग इसको लेकर तैयारी कर रहा है पहली बार दिया जायेगा पोश्टल पैलिट का वीकल्प दिया जायेगा कोविड पॉजटिव या कोविड संदिग्व को मिलेगी एंट्री बूत पर सबसे लास्ट में मिलेगी एंट्री पोस्टल बैलिट के लिए भरना होगा फॉर्म 12D अगर पोस्टल बैलिट के जरीए आप मताधिकार का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो चुनाव आयोग के जरी एक बाराटी फॉर्म भरवाये जाएगा इस फॉर्म को भरने के बाद आप पोस्टल बैलिट का उप्योग करके अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर सकते हैं के बड़ी खबर है उत्राखंड में अगले साल चुनाव है और उसे पहले चुनाव आयोग बड़ी तैयारी कर रहा है चले आभाय कैन तूरा हमारे सहयोगी और अपडेट करेंगे अभाय यह तो बहुत भी बड़ा कदम है दिव्यांगों के लिए बुजरुकों के लिए आप पोस्टल बैलिट का इस्तेमाल कर सकेंगे क्या तैयारियां चल रही है इसे लेकर एलेक्शन कमिशन की तरफ से निर्वाचन आयोग की तरफ से क्या अपडेट है बताईए अभाय बिदान समय चुनाओं के तैयारियों को लेकर इसमें निर्वाचन आयोग अपने अंतिम डौर में यहाँ पर काम कता नगर आ रहा है जिसमें सबसे पहले क्या सकते हैं कि वोटर लिस्ट को अपडेट करने के अलावा जो दूसरी परिकिरियाएं होती है चाहे आपका अधिकारियों के प्रसिक्षन के तैयारियां हूँ या फिर जो पोस्टर बैलेट की तैयारियां उनको लेकर यहाँ पर काम करना फुरू किया जा चुका है और इस समय कह सकते हैं कि बड़े बड़ी पहल निर्वाचनाय के तब से यहाँ पर फुरू की गई है जिसमें तिप्यांग बुजूर के आपी जो कोवीड के जो मरीज हैं उनको पोस्टर बैलेट के जरिये पहली बार मदान करने का काम यहाँ पर किया जाएगा अभी तक पोस्टर बैलेट की जो सुविधा थी यह सिर्विस बोटर के लिए ती जिनके चुड़ाओं में ड्यूक्या लगती थी यह पि जो दूसरे राजियों में कहीं पर अपनी सेवाएं देश के लिए यहाँ पर दे रही थे और उसके बाद उन्हें पोस्टर बैलेट यहाँ पर दिया जाएगा जिसके जरीवा मद्दान करें साथी निर्वाचन आयोग में कहा है कि जिस पोलिंग बूट पर अगर कोई कोबिट के मरीज या संदिक जो मरीजा करूँ सोय मद्दान करना चाहता तो उसके लिए वहाँ के जो पीटा सीन अधिकारी होंगे जो एड़्यों होंगे उनकी परमिशन के बाद उनना सबसे आंत में बोर्ट करने के अन्मती यहाँ पर दी जाएगी तो यह कहते हैं कि निर्वाचन आयोग अपने अस्ता तो पूरी तैयारी यहाँ पर कर रहा है ताकि उत्रा खणना सफ़ल मद्दान यहाँ पर हो सके और ज्यादा से ज्यादा मद्दान का पर पर सके अगर यह विवस्था होती है हलांकि अब तो हो ही जाएगी निर्वाच कर लिया जाएगा चुनाब आयोग की तरफ से कितने लोगों को फायदा होगा उत्रा खण में से इन चीज़ों पर पूरी तैक्षितिक काम यहाँ पर हो जाता है तो फिर उत्रा खण के जो सुदूर वर्थी जो गाउं है जो दुरस छेत के जो गाउं है जहाँ पर बुज कर लेकर देख उस्ट्रा खण City यहां पर कह सकते हैं तो छ? कर दो से थीन पर दान के आपर दोतरी होगी जो एक संक्रेव तुनाओ केले काजा है चलिए एक जानगारी और दीजी अब है ठीक है निर्बाचन आयोगा इसकी तैयारी कर ला है हम लोग ख़बर भी दिखा रहे हैं लेकिन आम जनता जो इस ख़बर को देख रही होगी उस तक 12 डी फॉर्म कैसे कैसे पहुंचेगा कैसे वो समझेगा कि आप मुझे पोस्टल ब पहुंचेगा क्या क्या जानकारी उसमें देनी होगी और किस तरह से बैलेट पोस्टल बैलेट का इस्तेमाल होता है जानकारी तो होनी चाहिए ना उसके पास कि उसको कैसे हल किया जा सकता है उन सब चीजों के लेकर एक बड़े आसान रास्ता यहां पर निवाचनारी के तरह से निगाला गया है यहां पर किया जाएगा और उमीद रहें कि चुनाओं से पहले इन सब चीजों की तरह से पूरी कर ली जाएगे अब बने रहे हमारे साथ बहुत ही अच्छी जानकारी आपके जरीए उत्रा खंड की जनता कोई बात अब समझने की जरूरत है कि देखे निर्वाचन आयोग आपके दरवाजे पर आएगा वशर्ते की यदि आपने व्यांग हैं बुजूर्ग हैं या फिर कोविड के हैं अगर गंभीर परिस्थिती में हैं तो उसके लिए अलग तरह के मापदन की हिसाब से आपके दरवाजे पर पहुंचेगा और 12D 12D फॉन भराने के बाद आप उसके लिए योग्य हो जाते हैं आप आप पोस्टल बैलेट के जरीया आप अपने मताधिकार का इस्तेमाल क सकते हैं